तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे चूतियों से भरी इंडस्ट्री के बारे में जहां पे एक चाचा के उम्र के आदमी को भाई कहा जाता है, एक दादा के उम्र के आदमी को बाबा कहा जाता है। एक ऐसी इंडस्ट्री जहां पे इंसानों का नहीं भड़वों का राज चलता है।
बड़वा साला।
एक ऐसी इंडस्ट्री के बारे में जहां पे सुबह से लेकर शाम तक, दिन से लेकर रात तक Nepotism चलता है, जहां के लोग चाय के साथ भी घोलकर Nepotism पीते हैं। एक ऐसी इंडस्ट्री जहां पे जबान से नाक को चाटना टैलेंट है, जबान को अपने शरीर से रगड़ना टैलेंट है।
It's my talent.
चूतिया तो हम हैं बहन। एक ऐसी इंडस्ट्री जहां पे ऐसी हरकतें करना भी एक टैलेंट है। एक ऐसी इंडस्ट्री के बारे में जहां पे असली टैलेंट होने वाले आदमी से एक तो काम छीना जाता है या फिर उसको खुदकुशी करने पर मजबूर किया जाता है, जहां पे भगवान का और साधु संतों का बार बार मजाक उड़ाया जाता है। एक ऐसी इंडस्ट्री के बारे में जहां पे अवार्ड्स दिए नहीं जाते बल्कि खरीदे जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं Bollywood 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 और उसकी नाजायज औलाद Nepotism के बारे में। तो पहले आपको बता दूं कि Bollywood वो घिनौना शब्द है जो सुन के मेरे दिमाग का भरोसा उठ जाता है। अक्सर जब हम जैसे आम लोगों के घर कोई बच्चा पैदा होता है तो कुछ लोगों को बुलाया जाता है दुआएं देने के लिए। वैसे ही जब Bollywood में किसी स्टार के यहाँ पे कोई बच्चा पैदा होता है तो इसे बुलाया जाता है दुआएं देने के लिए, यानी कि फिल्में देने के लिए।
मेरे सनम की पहली निशानी।
मतलब Karan Johar को बुलाया जाता है। Karan Johar ये वही इंसान है जो दीपक कलाल जैसे लोगों से इंस्पायर्ड है।
इंस्पायर्ड हूं और थोड़ा सस्ता भी।
इस Nepotism की नाजायज औलाद को पैदा करने में सबसे बड़ा हाथ है इस Karan Johar का। इसे स्टार किड्स के साथ इतना ज्यादा लगाव है कि ये स्टार किड के पुराने कच्छे चुरा के पहनता है।
मेरा भी, मेरा भी।
Karan Johar, Karan Johar, Karan Johar ये वही इंसान है जिसको चाय में केला डुबा के खाना पसंद है, है ना? ये वही शख्स है जिसे हमारे पूरे देश को छोड़कर पाकिस्तान के कलाकारों में टैलेंट दिखता है, वो उनको लेता है, अपनी फिल्मों में घुसाता है और कंट्रोवर्सी करके दबा के पैसा कमाता है, क्योंकि जनता तो चूतिया है। इस कबूतर चोर को जब पूछा गया कि स्टार किड को छोड़ के कोई टैलेंटेड एक्टर को अपनी फिल्म में लेगा क्या, तो इस कबूतर चोर ने ये कहा,
I have not taken one whole like you know ठेका of introducing new talent. मैं जो करना चाहता हूं मैं करना चाहता हूं, चाहे मैं अपने फूफे के बेटे को लॉन्च करूं।
तुम्हारे बाप का है क्या इंडस्ट्री?
ये शतुरमुर्ग जैसी शक्ल वाला आदमी खुद को Bollywood का बाप समझता है, लेकिन सच्चाई तो यह है कि ना ये बाप है और ना ही मर्द।
हट, हाफ बिरयानी।
इस चूतियों से भरी इंडस्ट्री में एक चाचा की उम्र का आदमी भी है जिसे लोग भाई कहते हैं। इसे भाई कहने वाले वही चूतिया लोग हैं जो पीली बिल्ली को देख के शेर कहते हैं।
Salman Khan ये भी एक Nepotism का ही प्रोडक्ट है। ये वही शख्स है जिससे इंसानों से लेकर जानवरों तक हर कोई परेशान है। इस इंसान को लोगों के करियर बर्बाद करने में बड़ा मजा आता है।
बड़वा साला।
इस इंसान ने दुनिया का सबसे चूतिया फैन बेस बना के रखा है। इसके फैंस इसके लिए कुछ भी करने को तैयार है, लेकिन ये अपने फैंस के साथ ये हरकतें करता है।
एक सेल्फी भाई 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 एक सेल्फी बॉस के, एक सेल्फी भाई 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 एक सेल्फी बॉस के।
लौड़ा का भाई है।
इस इंसान के ऊपर एक बेजुबान जानवर की हत्या करने का भी आरोप है। इस सोलमन भाई पर कुछ सड़क पे सोए मासूम लोगों को गाड़ी से कुचल के मार डालने का भी आरोप है। लेकिन इसके फैंस को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो तो ये कहते हैं ए चार पांच लोगों को ही मारा है भाई ने, चार पांच ज्यादा से ज्यादा दस लोगों लोगों को मारा होगा भाई। फिर क्या हुआ, चैरिटी चैरिटी चलाता है भाई, भाई चैरिटी चलाता है, फिर चैरिटी चैरिटी चलाता है, चैरिटी चलाता है भाई, भाई चैरिटी चलाता है,
मदद करता है लोगों को, मदद करता है, पैसे देता है, इलाज करता है।
अरे वाह बहन, सौ शरीफ लोगों की जान ले लो और दो सौ लोगों को थोड़ी सी मदद कर दो, हो गया इलाज। ये कौन सी इंसाफी है भाई?
इंसाफ नहीं मिला।
इन लोगों से मैं बस ये पूछना चाहता हूं कि अगर तुम्हारे परिवार में से किसी को ऐसा कोई आदमी गाड़ी से उड़ा देता या फिर उसकी जान ले लेता या मार देता और बदले में थोड़े लोगों को थोड़ी मदद कर देता, तो क्या कभी तुम यही कहते?
मदद करता है लोगों को, मदद करता है।
और आपको बता दूं कि इस इंसान ने चैरिटी तब शुरू की जब इसकी इमेज पब्लिक के सामने हद से ज्यादा बिगड़ गई थी। अपनी बिगड़ी हुई इमेज जो साफ करनी थी, ऐसा लोग कहते हैं।
ऐसा लोग कहते हैं।
ये लोग दुनिया के सामने बड़ी शराफत से पेश आते हैं, अपनी बॉडी को और फिटनेस को बताते हैं, लेकिन इनकी सच्चाई ये है। ये वही इंसान है जो पाकिस्तान के कलाकारों का सपोर्ट करता है और हमारे देश के कलाकारों का करियर बर्बाद करना चाहता है।
Salman Khan ने पाकिस्तान के कलाकारों के Bollywood में काम करने का समर्थन किया है।
इस इंसान की ज्यादा से ज्यादा फिल्में साउथ की चुराई हुई है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि इनसे हम उम्मीद भी क्या कर सकते हैं। इन लोगों के पास दिमाग तो है नहीं, जितना है उतना ये लोगों के करियर बर्बाद करने में लगाते हैं, क्योंकि जनता को चूतिया है। क्योंकि हम लोग विवेक ओबेरॉय जैसे टैलेंटेड एक्टर पे हंसते थे कि <laughs> उसका करियर तो खत्म कर दिया अपने भाई ने। <laughs> ऐसा कहते कि Karan Johar के साथ साथ Sushant Singh Rajput की फिल्में बैन करने में इसका भी बड़ा हाथ था। ये अजीब प्राणी यहीं पे शांत नहीं होता, बल्कि ये अरिजीत सिंह जैसे मशहूर सिंगर के गाने छीनकर खुद अपनी फिल्मों में गाने भी गाता है।
मैं हूँ हीरो तेरा,
अपने मुंह में फेविकॉल चिपका के सब फिल्टर लगा के फिर गाता है,
मैं हूँ हीरो तेरा,
क्योंकि जनता को चूतिया है।
ये वीडियो तो केवल मजाक के लिए है, क्योंकि सलमान भाई के तो हम बहुत बड़े फैन हैं भाई। बोल दिया ना भाई, बोल दिया ना, छोड़ दो ना भाई, बोल दिया ना।
भाई के बारे में वीडियो बनाता है, औकात क्या है तेरी? भाई को रोस्ट करता है।
भाइयों, डाई हार्ड फैन बनना है तो नवाज भाई के बनो, नवाजुद्दीन सिद्दीकी जबरदस्त एक्टर भी है। इस इंडस्ट्री ने कुछ कीड़े भी पाल के रखे हैं जिनको ये अक्सर टुकड़े डालते रहते हैं, और वो कीड़े ट्विटर और इंस्टा के द्वारा हमारे सामने पेश किए जाते हैं और वो ये बकचोदी करते हैं। इनकी तस्वीरें ऐसी है, इनको देख के तो मुझे घिन भी आती है। ये सब यहीं पे खत्म नहीं होता। इस चूतियों से भरी इंडस्ट्री में एक और प्रजाति की नागिन भी मिलती है। एक ऐसी नागिन, एक ऐसी नागिन जो हमारे देश के मिलिट्री को अपने सीरियल द्वारा, सीरीज द्वारा बदनाम करना चाहती है, हमारे देश के उन वीर जवानों को, हमारे देश के रियल हीरोज को बदनाम करना चाहती है। अपने सीरियलों में उनके बारे में गलत बताती है, उनके फैमिली के बारे में गलत बताती है। ये वो नागिन है जिसमें जहर इतना है कि इसे सांप भी काट ले तो बेचारा सांप मर जाएगा। इसका नाम है एकता कपूर, मलिक कपूर, एकता कपूर।
कहानी घर घर की।
ये Nepotism का वो चैनल है जिसने घर घर की कहानी बिगाड़ के रखी है। और इन सारी चूतियों का सिर्फ एक ही इलाज है और वो है हिंदुस्तानी भाऊ।
जय हिंद दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।
हिंदुस्तानी भाऊ ये अब इन सारे लोगों की ऐसी मारेगा, ऐसी मारेगा कि उठना बैठना मुश्किल हो जाएगा। इस चूतियों की इंडस्ट्री को एक और बीमारी भी है और वो है रिमिक्स और रीमेक। ये इसकी सबसे बुरी आदत है। इस इंडस्ट्री ने पुराने जमाने के कई अच्छे गानों की मां बहनें करके रखी है। ये वो जगह है जहां पे लोगों को देशभक्त ना होने पर बड़ा गर्व है।
मेरे ज्यादा देशभक्त ना होने की वजह से जो भी आपको प्रॉब्लम है प्लीज वो मुझ पर निकाल लें। हाय एवरीबॉडी, मैं हूं शाहरुख खान और सभी पाकिस्तानियों को मेरा सलाम। इस दिसंबर हमारी मूवी दिलवाले आ रही है।
इस इंडस्ट्री में किया क्या जाता है कि जब साउथ और हॉलीवुड की फिल्मों को लेके मिक्स किया जाता है, उसको रगड़ के, चूना लगा के, थोड़ा सा इधर का उधर करके, उधर का इधर करके, चिपका के जब लोगों को बेचा जाता है और चूतिया बनाया जाता है, वो है Bollywood. ये साउथ की फिल्मों को चुरा के, उनकी स्टोरी चुरा के, उसके ऊपर घिस घिस के कोई कचरा डियर हीरो लगा के उस फिल्म को पूरा बर्बाद कर देते हैं। यानी जो आदमी ओरिजिनल फिल्म देखा होता है वो इस फिल्म को देख के बीमार भी पड़ सकता है। इसलिए Bollywood नाम की बीमारी से दूर रहो भाइयों, क्योंकि हो सकता है आपको भी दिल का दौरा पड़ जाए। मैं तो बच गया हूं, मैं इन चीजों से काफी समय से दूर हूं।
Okay bro.
लेकिन कुछ कुछ लोग इस इंडस्ट्री में अच्छे भी है, जैसे कि अक्षय कुमार जो देशभक्ति पे और अच्छे कंसेप्ट लेके फिल्म बनाता है, और दूसरे अजय देवगन जो कि तानाजी जैसे मशहूर फिल्म को बनाते हैं। भले ये इंडस्ट्री चूतियों से भरी हो, लेकिन इस इंडस्ट्री में कुछ बहुत ज्यादा टैलेंटेड लोग भी है। ये इस इंडस्ट्री के वो हीरे हैं जो कि कोयले की खदान में मिलते हैं।
इस इंडस्ट्री में एक और इंसान भी है जिसको लोग बाबा कहते हैं। ये वो बाबा है जिसे लोग संजू बाबा कहते हैं, जिसके ऊपर गांजा ड्रग्स पीते हुए एक फिल्म बन जाती है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर आतंकवादियों को सपोर्ट करने का इंजाम है, तो उसे वो साफ करना है। साफ करेगा कैसे? फिल्म बना के। तो फिल्म में होगा कौन? एक स्टार किड, जो कि एक स्टार किड का लड़का है, जो कि एक स्टार किड के ऊपर फिल्म बना रहा है। यानी कि स्टार किड स्टार किड ने तो मेरे दिमाग का भरोसा उठा के रख दिया है। इस Bollywood नाम की बीमारी में अगर भगवान का मजाक उड़ाओ, भगवान को बाथरूम में दौड़ते हुए दिखाओ तो पिक्चर हिट हो जाती है, क्योंकि जनता तो चूतिया है बेंचो।
कौन है तू? पहचाने नहीं का हमका? हाँ? हम पीके हूँ, पीके।
लेकिन अगर फिल्म में भगवान का नाम लिया जाए या फिर भगवान का नारा लगाया जाए तो उसे काट दिया जाता है या फिर फिल्म को रिलीज होने से रोक दिया जाता है। ऐसा मैं नहीं, शक्ति कपूर साहब कह रहे हैं।
अगर आप रामायण लिख रहे हैं और उसमें राम का शब्द नहीं यूज करेंगे तो कैसे लिखेंगे सर? नहीं लिख सकते ना। मैं एंड में चिल्ला के बोलता हूं पिक्चर में जय श्री राम, और आप देखना पूरा थिएटर खड़ा होके बोलेगा जय श्री राम। सर आप ये जो काटेंगे, मेरे हिसाब से ये तो पूरा ही एक प्रोड्यूसर पे इतना दबाव हो जाएगा कि आइंदा वो अच्छी सोच वाली फिल्म कैसे बनाएगा सर? आप बड़ी बड़ी फिल्मों को पास करते हैं क्योंकि आपको खौफ है।
इस Bollywood के भड़वों को साउथ फिल्म इंडस्ट्री से कुछ सीखना चाहिए, सिर्फ कॉपी मारने से काम नहीं होगा। किस तरह वो लोग अपने इंडियन कल्चर का रिस्पेक्ट करते हैं। इन भड़वों को ये भी सीखना चाहिए कि सिर्फ भगवान का मजाक उड़ा के नहीं, बल्कि इस भगवान को सर पे उठा के भी बहुत अच्छी फिल्म बनाई जा सकती है और अच्छी खासी कमाई भी की जा सकती है। इस इंडस्ट्री में अगर कोई बाहर का हीरो आके सुपरस्टार बन रहा हो या फिर किसी फिल्म की स्क्रिप्ट अच्छी हो तो उसे रोक दिया जाता है, वो सीन काट दिया जाता है। अगर कोई क्लाइमेक्स या फिर अगर कोई सीन अच्छा बन रहा हो तो उसे कट कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पे राज भड़वों का चलता है। ऐसा मैं नहीं, गोविंदा जी कह रहे हैं।
वही पॉइंट पकड़ ले रहे हैं जो लोग चाह रहे हैं कि ये कटेगा तो ये फिल्म नहीं चलेगी, जो फिल्म नहीं चलेगी उसे बहुत ज्यादा थिएटर दे दो, जो चलेगी उसे थिएटर ही नहीं दो। लग रहा है कि इस पॉइंट पे हंसी आ जाएगी उसे काट के निकाल दो। लग रहा है कि ये पॉइंट पे चल तो नहीं जाएगी पिक्चर किसी की, क्यों कि चलानी ही जो है किसी एक वर्ग की एक ये भूमिका मुझे नजर आती है कि वही चाह रहा है कि ये बाकी जितने हैं ये आउट हो जाए।
ये Nepotism का भड़वा Bollywood सिर्फ एक शेरनी से थर थर कांपता है और उस शेरनी का नाम है कंगना रनावत। ये वो शेरनी है जो बैंड बजा देती है। इस इंडस्ट्री को वो हिपोक्रेसी की बीमारी है जो सड़क के किनारे हुए हुए नाले में पड़ी हुई होती है। बाहर देश में चल रहे छोटे छोटे मसलों पे ये हिपोक्रेसी की दुकान सामने आ जाती है, लेकिन जब हमारे देश के कोई साधु संतों को जब मार दिया जाता है तो ये इंडस्ट्री के लोग खामोश बैठ के चिल मारते हैं।
और इन सारे Bollywood के बकरी चोरों की वजह से Sushant Singh Rajput जैसे टैलेंटेड लोगों को Bollywood में जगह नहीं मिल पाती। तो अगर आप भी ये सोच रहे हैं कि इस भड़वे Bollywood और Nepotism को कैसे रोके, तो आसान है दोस्तों, बस तीन लोगों से कहे कि इनकी फिल्में ना देखे,
और उनसे कहेंगे कि वो तीन,
तीन लोगों से कहे कि इनकी फिल्में ना देखे।
तो थ्री इंटू थ्री नाइन हुआ, into three twenty seven, twenty seven into three होता है इक्यासी।
बताना तो यही चाहूंगा दोस्तों कि मेरे जैसे एक छोटे से इंसान की इन जैसे बड़ों लोगों के सामने कोई भी औकात नहीं है, क्योंकि आप लोग कमेंट में बोलेंगे तेरी क्या औकात है, तो कुछ भी नहीं है। लेकिन मेरी वजह से कोई डिप्रेशन में नहीं गया, मेरी वजह से किसी ने खुदकुशी नहीं की, तो मैं जो इंसान हूं वो इतना बड़ा नहीं हूं, लेकिन छोटा हूं पर सही हूं भाइयों। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। तो दोस्तों जाते जाते बस यही कहूंगा कि ये वीडियो बस मजाक के लिए बनाया था, ये एक रोस्ट वीडियो है, इसे रोस्ट की तरह लो। आशा करता हूं कि आज के वीडियो को आप लोग हजार लाइक तभी फेंक के मारोगे। तो दोस्तों अगर आपको भी Bollywood और Nepotism का गुस्सा आता है तो उस लाल रंग के बटन के ऊपर अपना हाथ फेंक के मारो या हथौड़ा, बस दबा दो यार। तो इस वीडियो को शेयर करो यार, इतना शेयर करो, इतना शेयर करो कि ये वीडियो जाके Nepotism में घुस जाना चाहिए और Nepotism का भरोसा तोड़ डालना चाहिए। तो यारो शेयर करो बस। और हाँ, अगर आप लोग ये कहोगे कि तू कैरी मिनाती की डायलॉग्स को कॉपी करता है, तो यारो हाँ ये बात सच है यारो। तो आज का बंदर बाट यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में।